हवा के जैसे चलती है तू, मैं रेत जैसे उड़ता हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ।
So hey guys, welcome to back my new video. तो अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या फिर किसी के भी फोटो के साथ कुछ इस तरह का न्यू ट्रेंडिंग कमाल का स्टेटस वीडियो एडिट करना चाहते हो, बनाना चाहते हो, तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी बकवास के आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल technical ghannu में। और दोस्तों, अगर अभी तक आप मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा। यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, क्योंकि दोस्तों हमेशा मैं आप लोगों से वहां पर बात करता ही रहता हूँ और जो मटेरियल आपके पास नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया हूं। तो सबसे पहले आप लोग को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster है। तो वो आप लोग को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा न्यू प्रोजेक्ट का, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नाइन बाई सिक्सटीन वाले रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है और एडवांस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे आ जाना है और बीच वाले ऑप्शन फिल को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लोग को 4.5 को ही रहने देना है और उससे नीचे में आप लोग को 1.5 को ही रहने देना है। उसके बाद दोस्तों क्रिएट पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर आप अपना जिन जिन फोटो से स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उन सभी फोटो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं तत्काल पाँच छः फोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप अपना जिन जिन फोटो से स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उन सभी फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों ऊपर से कट कर देना है। कट करने के बाद सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर इसके जूम को दोनों उंगली से खींच करके थोड़ा सा कम कर देना है, जिससे कि दोस्तों आपको स्टेटस वीडियो बनाने में आसानी हो। उसके बाद सबसे पहले वाले फोटो पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को अपनी फ़ोटो के विग्नेट को ऑन कर देना है। और दोस्तों अगर फोटो पूरे अच्छे तरीके से स्क्रीन में एडजस्ट नहीं हो तो उसके लिए सिंपली आप लोग को ऊपर में पेन एंड जूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डबल लाइनिंग वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करके अपनी फ़ोटो को दोनों उंगली से खींच करके जूम करके पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर बीच में एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक चलाना है, अगले वाले फोटो पर क्लिक करके इसके भी विग्नेट को ऑन कर देना है। और दोस्तों अगर फोटो पूरे अच्छे तरीके से पहले से ही एडजस्ट हो तो आप लोग को फोटो को ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को बैक चलाना है, अगले वाले फोटो पर क्लिक करके अपने फोटो के विग्नेट को ऑन कर देना है। इसी प्रकार से दोस्तों आप जितने भी फोटो को ऐड किए होंगे सारे फोटो के विग्नेट को आप लोग को ऑन कर देना है। और जो वाला फोटो यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से स्क्रीन में एडजस्ट नहीं हो उस वाले फोटो पर क्लिक करके पेन एंड जूम वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डबल लाइनिंग वाले ऑप्शन पर एक बार टैप करके यहाँ पर अपने फोटो को जूम करके पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को फिर से पूरे शुरुआत में आ जाना है। सबसे पहले वाले फोटो पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को एक क्लिप ग्राफिक्स को ऐड कर लेना है। तो दोस्तों आप लोग को इन एनिमेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स को ऐड करना है। अगर आपके kinemaster में ये इन एनिमेशन वाला क्लिप ग्राफिक्स नहीं है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो के लास्ट में मैं आप लोग को बता दूंगा कि कैसे आप लोग भी अपने kinemaster में इस इन एनिमेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स को डाउनलोड करके ऐड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इन एनिमेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स में से आप लोग को फर्स्ट नंबर में सेकेंड नंबर वाला दो नंबर वाला क्लिप ग्राफिक्स को ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ से बैक चलाना है, अगले वाले फोटो पर क्लिक करके यहाँ पर भी आप लोग को क्लिप ग्राफिक्स पर क्लिक कर लेना है और इन एनिमेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स में से थ्री नंबर वाले को ऐड कर लेना है। इसी प्रकार से दोस्तों आप जितने भी फोटो को ऐड किए होंगे सारे फोटो में आप लोग को इन एनिमेशन वाला क्लिप ग्राफिक्स में से जो वाला क्लिप ग्राफिक्स आप लोग को पसंद आता है उस वाले क्लिप ग्राफिक्स को आप लोग को ऐड कर लेना है सारे फोटो में। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को फिर से पूरे शुरुआत में आ जाना है। सबसे पहले वाले प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को ब्रश ड्राइविंग वाला इफेक्ट को ऐड कर लेना है। तो दोस्तों अगर आपके kinemaster में ये ब्रश ड्राइविंग वाला इफेक्ट भी नहीं है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो के लास्ट में मैं आप लोग को बता दूंगा कि कैसे आप लोग अपने kinemaster में इस ब्रश ड्राइविंग वाले इफेक्ट को भी डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इस ब्रश ड्राइविंग वाले इफेक्ट में से फर्स्ट नंबर में आप लोग को फर्स्ट नंबर वाले को ऐड कर लेना है। अगले वाले प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर भी आप लोग को ब्रश ड्राइविंग में से सेकंड नंबर वाले को ऐड कर लेना है। इसी प्रकार से दोस्तों आपके स्टेटस वीडियो में जितने भी प्लस वाले आइकन होंगे सारे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को किसी न किसी ब्रश ड्राइविंग वाले इफेक्ट में से किसी न किसी इफेक्ट को ऐड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक चलाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अगर आप अपने फोटो के ड्यूरेशन को कम करना चाहते हो या फिर बढ़ाना चाहते हो तो उसके लिए सिंपली आप लोग को अपने फोटो पर क्लिक कर लेना है और यहाँ से आप लोग इधर की ओर खींच करके अपने फ़ोटो के ड्यूरेशन को कम कर सकते हो और इधर की ओर खींच करके अपने फ़ोटो के ड्यूरेशन को बढ़ा सकते हो। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर अपने फ़ोटो के ड्यूरेशन को बढ़ा लीजिएगा या फिर घटा लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद शेयर वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को क्वालिटी में सात सौ बीस पी या फिर नहीं तो एक हज़ार अस्सी पी को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फ्रेम रेट में थर्टी को सेलेक्ट करके इसको यहाँ पर फुल करना है और सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग को कुछ देर वेट कर लेना है। कुछ देर के बाद आपका ये वीडियो एक्सपर्ट होकर के आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। तब तक यहाँ पर आप लोग को वेट कर लेना है। तो दोस्तों फाइनली वीडियो एक्सपर्ट हो चुका हूँ। उसके बाद आप लोग को ऊपर से कट कर देना है और कट करने के बाद दोस्तों एक एक करके सारे फोटो पर क्लिक करके सारे फोटो को यहाँ से डिलीट कर देना है। आप जितने भी फोटो को ऐड किए होंगे एक एक करके आप लोग को सारे फोटो पर क्लिक करना है और सारे फोटो को यहाँ से डिलीट कर देना है। उसके बाद दोस्तों मीडिया पर क्लिक कर लेना है। मीडिया पर क्लिक करने के बाद अभी अभी आप जिस वीडियो को एक्सपर्ट किए थे अपने फोटो वाले वीडियो को, उस वीडियो को यहाँ पर आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को ऊपर से कट कर देना है। कट करने के बाद अपने फोटो वाले वीडियो पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सबसे पहले अपने फोटो वाले वीडियो का एक डुप्लीकेट लेयर बना लेना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली इसके डुप्लीकेट वाले वीडियो को सिंपली इसके साइज़ को थोड़ा सा कम कर लेना है। इस वाले वीडियो को आप लोग को नीचे में रख लेना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से बैक चलाना है। बैक आने के बाद ऊपर वाले वीडियो पर क्लिक करके नीचे चलाना है। आप लोग को सबसे पहले इस वाले वीडियो के विग्नेट को ऑन कर देना है और इसके फिल्टर पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को बेसिक पर क्लिक कर लेना है और बी जीरो टू वाले इफेक्ट को ऐड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक चलाना है। बैक आने के बाद फिर से आप लोग को लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक फ्रेम वाला इमेज को ऐड कर रहा हूँ तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले Frame Image को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को नीचे चलाना है इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर आप लोग को मल्टीप्ले को सेलेक्ट कर देना है, यहाँ से बैक चलाना है और बैक आने के बाद सबसे पहले इस Frame Image के भी ड्यूरेशन को आप लोग को पूरे लास्ट तक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस Frame Image के साइज को आप लोग को यहाँ पर कुछ इतना बढ़ा लेना है, कुछ इतना, और इस वाले Frame Image को आप लोग को यहाँ पर रखना है, यहाँ पर, यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को अपने फ़ोटो के जो अपने फ़ोटो वाले वीडियो का जो डुप्लीकेट लेयर वाला वीडियो है उस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप लोग को इसके साइज को थोड़ा सा कम करके पूरे अच्छे तरीके से फ्रेम में आप लोग को सेट कर लेना है, पूरे अच्छे तरीके से, पूरे अच्छे तरीके से, कुछ इस प्रकार से यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को यहाँ से इसको पूरे फुल कर देना है और फुल करने के बाद दोस्तों सिंपली पूरे अच्छे तरीके से आप लोग को फ्रेम में अपने इस फोटो वाले वीडियो को सेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग को नीचे चले आना है इसके क्रॉपिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ अगर फ्रेम से फालतू पार्ट चले जाता है तो उसको चार साइड से आप लोग को कट कर देना है कुछ इस प्रकार से, पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर आराम आराम से यहाँ पर आप लोग को फ्रेम में अपने फोटो वाले वीडियो को सेट कर लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद फिर से आप लोग को पूरे शुरुआत में आ जाना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक Music Playing वाला template वीडियो को ऐड कर रहा हूँ तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले template वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को इसके मिक्सर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर टैप करके इसके साउंड को म्यूट कर देना है या फिर नहीं तो इसको पूरी जीरो पर रख लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को यहाँ पर इसके भी ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को ऊपर से फोर नंबर में स्क्रीन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो स्क्रीन को सेलेक्ट कर देना है और इसके साइज को थोड़ा सा आप लोग को थोड़ा सा कम कर लेना है, थोड़ा सा कम। उसके बाद दोस्तों इस वाले Music Playing वाला template वीडियो को आप लोग को ऊपर में रख लेना है यहाँ पर, यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से और इसके साइज को भी आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है, पूरे अच्छे तरीके से अपने हिसाब से। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद फिर से आप लोग को यहाँ से एक बार बैक आना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक पार्टिकल इफेक्ट वाला template वीडियो को ऐड कर रहा हूँ तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले Particle Effect template video को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को इसके भी मिक्सर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर टैप करके इसके भी साउंड को म्यूट कर देना है या फिर नहीं तो इसको पूरे जीरो पर रख लेना है। यहाँ से बैक चलाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आप लोग को चलाना है इसके स्प्लिट स्क्रीन वाले ऑप्शन पर और इस पर टैप करके इसको पूरे फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी आप लोग को बैक चलाना है। बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से बैक चलाना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आप लोग को एक बार लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर मैं एक वाइट बॉर्डर वाले इमेज को ऐड कर रहा हूँ तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले White Border image को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को स्प्लिट स्क्रीन वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है, इस पर टैप करके इसको भी फुल स्क्रीन में कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक चलाना है, बैक आने के बाद नीचे चलाना है आप लोग को इसके भी ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आप लोग को स्क्रीन को सेलेक्ट कर देना है। स्क्रीन को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से बैक आना है और थोड़ा सा आप लोग को नीचे आ जाना है, इस White Border image के भी ड्यूरेशन को पूरे लास्ट तक कर देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से बैक चलाना है, बैक आने के बाद फिर से शुरुआत में चले आना है, लेफ्ट पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक लिरिक्स template वीडियो को ऐड कर रहा हूँ तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले लिरिक्स template वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को नीचे चलाना है इसके भी ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर, यहाँ पर भी आप लोग को स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेना है। स्क्रीन को सेलेक्ट करने के बाद इस वाले लिरिक्स template वीडियो को आप लोग को ऊपर में यहाँ पर रख लेना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों इसके साइज को आप लोग को अपने हिसाब से बना लेना है और इसको यहाँ पर आप लोग को ऊपर में पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर Music Playing वाला जो template वीडियो है उसके ऊपर में यहाँ पर रख लेना है, बीच में पूरे अच्छे तरीके से, पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ से आप लोग को थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैक वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, यहाँ से बैक चलाना है और बैक आने के बाद दोस्तों फाइनली आपका स्टेटस वीडियो बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आप लोग को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
हवा के जैसे चलती है तू, मैं रेत जैसे उड़ता हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ।
दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा कम देर तक का स्टेटस वीडियो बना करके आप लोगों को दिखाया हूँ, आप अपने फोटो के साथ या फिर किसी की भी फोटो के साथ इसी प्रकार से ज़्यादा देर तक का भी स्टेटस वीडियो बना सकते हो। और उस स्टेटस वीडियो में आप अपना जिस भी लिरिक्स template वीडियो को ऐड करना चाहो, जिस भी गाने को ऐड करना चाहो, उस गाने उस लिरिक्स template वीडियो को अपने मनपसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हो, सेट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इस स्टेटस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करने के लिए आप लोग को शेयर वाला आइकन पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर क्वालिटी में सात सौ बीस पी या फिर नहीं तो दस सौ अस्सी पी को सेलेक्ट कर लेना है। फ्रेम रेट में थर्टी को सेलेक्ट करके इसको यहाँ पर अपने हिसाब से रखना है और सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आप लोग को ये बता देता हूँ कि कैसे आप लोग भी अपने kinemaster में इस इन एनिमेशन वाले क्लिप ग्राफिक्स को डाउनलोड करके ऐड कर सकते हो। तो इस वाले क्लिप ग्राफिक्स को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के डाटा को ऑन कर लेना है। उसके बाद गेट मोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को कुछ देर वेट कर लेना है और कुछ देर वेट करने के बाद दोस्तों आप लोग के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आप लोग को इन एनिमेशन वाला क्लिप ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा।
तो आप लोग को इन एनिमेशन वाले क्लिप पर आप इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप लोग को इस वाले क्लिप पर आप इसको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आप लोग को ये भी बता देता हूँ कि कैसे आप लोग अपने kinemaster में इस ब्रश ड्राइविंग वाले इफेक्ट को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो इस वाले इफेक्ट को भी डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन के डाटा को ऑन कर लेना है। उसके बाद गेट मोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग को सबसे नीचे में एक वाइप वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो वाइप पर आप लोग को क्लिक कर देना है, वाइप पर। उसके बाद दोस्तों आप लोग को थोड़ा सा नीचे आ जाना है और थोड़ा सा नीचे आने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पर ब्रश ड्राइविंग वाला इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप लोग इस वाले इफेक्ट को भी डाउनलोड कर सकते हो।
तो I hope दोस्तों कि आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and editing से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता ही रहता हूँ। और दोस्तों अगर अभी तक आप मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा, यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, किसी और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।